12.10 विद्युत चुम्बकीय प्रेरण, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। इस अध्याय में हमने यह पढ़ा कि जब कोई धारावाही चालक चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो चालक पर एक बल कार्य करता है। इस बल के कारण चालक गति करने लगता है। अब हम एक ऐसी स्थिति के बारे में सोचें जिसमें किसी चालक को चुंबकीय क्षेत्र में घुमाएँ तो उस चालक में धारा बहे। इसका सर्वप्रथम अध्ययन माइकल फेराडे ने किया। आइए इस हेतु एक क्रियाकलाप करते हैं। क्रियाकलाप छह। आवश्यक सामग्री, अनेक फेरों वाली तांबे के तार की कुंडली, धारामापी, प्रबल दंड चुंबक। विधि। पहला, अनेक फेरों वाली तार की एक कुंडली PQ लीजिए। दूसरा, कुंडली के दोनों सिरों को किसी धारामापी से चित्र चौदह के अनुसार जोड़िए। तीसरा, एक प्रबल दंड चुंबक लीजिए तथा इसके उत्तरी ध्रुवों को कुंडली के सिरे Q की ओर ले जाइए। क्या आप धारामापी की सुई में कोई परिवर्तन देखते हैं? चौथा, आप धारामापी की सुई में क्षणिक विक्षेप पाएँगे। यह कुंडली PQ में धारा की उपस्थिति बताता है। पांचवा, जैसे ही चुंबक को रोका जाता है, धारामापी में फिर विक्षेप शून्य हो जाता है। छठवां, अब चुंबक के उत्तरी ध्रुवों को कुंडली से दूर ले जाते हैं। इस बार कुंडली में पुनः धारा बहती है तथा धारामापी की सुई के विक्षेप की दिशा बदल जाती है। आप यह जाँच कर सकते हैं कि यदि आप चुंबक के दक्षिण ध्रुव को कुंडली के क्यू सिरे की ओर गति कराते हैं तो धारामापी में विक्षेप पहले की स्थिति जिसमें उत्तरी ध्रुव को नजदीक लाए थे उससे विपरीत दिशा में होगा। इस क्रियाकलाप से स्पष्ट है कि जब चुंबक और कुंडली दोनों में से किसी भी एक को गति कराया जाए तो परिपथ में धारा बहती है, जिसे प्रेरित धारा कहते हैं तथा इस घटना को विद्युत चुम्बकीय प्रेरण कहते हैं। इस क्रियाकलाप में धारा की दिशा ज्ञात करने हेतु फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम का उपयोग करते हैं।
बच्चों, आपको याद होगा हमने एक क्रियाकलाप किया था जिसमें हमने देखा था कि जब किसी धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस चालक पर बल लगता है और वो चालक गति करने लगता है। चलिए अब हम एक और स्थिति पर विचार करते हैं जिसमें हम किसी चालक को यदि चुंबकीय क्षेत्र में घुमाएँ तो क्या उसमें से धारा प्रवाह होगा? चलिए इसके लिए एक क्रियाकलाप करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ अनेक फेरों वाली तांबे की कुंडली ली है और इसके दोनों सिरों को ये देखिए इस प्रकार एक गैल्वेनोमीटर से जोड़ दिया है। इस गैल्वेनोमीटर में देखिए अभी जो पॉइंटर है वो आपको स्थिर दिख रहा है और ये जीरो पर है, देख रहे हैं आप।
चलिए, अब हम क्या करेंगे? देखिए, मेरे पास ये एक चुंबक है और इसके किसी भी एक ध्रुव को हम इस कुंडली के सिरे से अंदर बाहर करेंगे। आपको उस समय यह देखना है कि गैल्वेनोमीटर में क्या इसका कोई प्रभाव पड़ता है। ठीक है, तो हम इसको जो ध्रुव को सिरे से अंदर बाहर कर रहे हैं, देखिए आप गैल्वेनोमीटर की तरफ़ ध्यान दीजिए, देखिएगा क्या आपको कोई प्रभाव उसमें दिख रहा है, क्या हो रहा है? देखिए विक्षेप दिखाई दे रहा है ना। देखिए अब ये प्रक्रिया मैंने रोक दी, अब देखिए ये फिर से स्थिर हो गया। फिर से एक बार और करते हैं, देखिए क्या ध्यान से विक्षेप दिखाई दे रहा है। तो बच्चों ये क्यों हुआ? क्योंकि विद्युत धारा उत्पन्न हुई। और विद्युत धारा कैसे उत्पन्न हुई? हम जानते हैं कि चुंबक के जो ध्रुव हैं इनसे चुंबकीय बल रेखाएं निकलती हैं, और जब हम इसे कुंडली के सिरे से अंदर बाहर कर रहे थे तो चुंबकीय बल रेखाओं की जो संख्या है जो कि इस कुंडली से गुजर रही थी, उनमें क्या हो रहा था? परिवर्तन हो रहा था। जब हम इस ध्रुव को कुंडली के पास ले जा रहे थे तो इससे निकलने वाली चुंबकीय बल रेखाएं जो कुंडली से गुजर रही हैं वो अधिक हो रही थी, और जब हम दूर ले जा रहे हैं तो गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या कम हो रही थी, जिसके कारण विद्युत धारा उत्पन्न हुई, जो आपको गैल्वेनोमीटर में विक्षेप की तरह दिखाई दे रही थी। और ये जो धारा होती है ये प्रेरित धारा होती है। बच्चों हमने एक और क्रियाकलाप किया था जिसमें हमने कुंडली को गति कराई थी। तो यदि कुंडली गति करे या चुंबक गति करे, दोनों ही स्थितियों में धारा उत्पन्न होती है और वो होती है प्रेरित धारा, और इस घटना को हम कहते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण।
12.11 फ्लेमिंग का दाहिने हाथ का नियम, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल। इस नियम के अनुसार दाहिने हाथ के अंगूठा, तर्जनी और मध्यमा को इस तरह फैलाएँ कि ये एक दूसरे से समकोण बनाएँ। चित्र 15। अपने दाएँ हाथ को इस तरह संयोजित कीजिए कि अंगूठा चालक के गति की दिशा, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करे तो मध्यमा प्रेरित धारा की दिशा व्यक्त करेगी।